सोन भदुर नरसंहार पर सियासी घमसान ने रफ्तार अब और भी ज्यादा तेज कर दी है बीते दिन प्रयांका गांधी को नरसंहार पीडितों से मिलने जाने पर पुलिस ने उन्हें मिर्जपुर में रोक लिया जिसके बाद प्रयांका गांधी वॉड्रा को बीती राध पुलिस हिरासत में काटनी पड़ी देर राध तक अफसरो का मिर्जपुर गेस्ट हाउस में आना चाना लगा रहा लेकिन प्रयांका गांधी भी अपने फैसले पर अडिक रही उन्होंने ये साफ कर दिया था कि वो नरसंहार पीडितों से मिले बगेर वापस नहीं लोटेंगी जिसके बाद प्रयांका पिशले 24 गंटे से धरने पर बैठी थी और प्रश्वासन को उनकी जित के आगे जुकना पड़ा प्रयांका गांधी वाडर के जित के आगे प्रश्वासन ने घुटने टेक दिये हैं उन्होंने पीड़त परिवार की महिलाओं को चुनार किला की गेस्ट हाउस में बुलाया चुनार गेस्ट हाउस के बगीचे में पीड़त परिवार की महिलाओं ने प्रियंका गांधी को देखते ही रोना शुरू कर दिया इंसाफ की गोहार और आखों में आस लिए वो सभी महिला हैं प्रियंका गांधी की गोधी में सिर रखकर बिलक बिलक कर रोने लगी इस गमगीन माहौल में प्रियंका भी खुद की भावना उपर काबू नहीं रख पाई जिसके बाद उनकी आखों से आसु बहने लगे प्रियंका गांधी से पीड़त परिवार की लोग मिले तो उनका रो रो कर बुरा हाल था प्रियंका ने उन्हें संभालने के साथ-चाथ सोनभद्र नरसंहार की भी जानकारी ले प्रियंका गांधी वोडरा ने कहा कि राहूल गांधी ने मुझे पीड़त परिवारों से मिलने के लिए कहा था वो मेरे नेता हैं और उनके दिशा निर्दिश पर ही मैं यहाँ पर आई हूँ आपको बताते कि रोती हुई महिलाओं का वीडियो अपने ट्विटर अकाउंट पर शेर करते हुए प्रियंका गांधी ने लिखा है कि क्या इनासूं को पोचना अपराद है बीते दन पोलिस हिरासत में पहुँची प्रियंका गांधी पीडितों को सांतुना देने के लिए 24 घंटे धरने पर वैठी रही साथ ही उनके समर्थकों ने भी उनका पूरा पूरा साथ दिया और आखिरकार प्रिशासन को उनके आगे सर जुकाना ही पड़ा लेकिन राजनी थी यहां भी प्रियंका गांधी के आड़े आ गई लोग लगातार सवाल उठा रहे हैं कि प्रियंका के यह आसू असली है या दर्द महसूस करने का यह महस एक दिखावा है कई लोगों का कहना है कि प्रियंका के यह आसू लोगों का दिल ना जीतने लेकिन मुद्दा ये है कि पीडितों का दर्द और विलाब देखकर किसकी आखे नम नहीं होंगे फिलाल सोन भदर नरसहार मामली की जारी है और आरोपियों को जेल भी जादा चुका है जिसमें की मुखे आरोपिक ग्राम प्रधान को भी अब गिरफतार कर लिया गया है फिलाल अजासत दीजिए इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलेगा और चानल को सब्सक्राइब जरू कीजिए नमस्कार